हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाने वाले हैं पनीर की एक बहुत ही tasty सब्जी, जिसको हम बहुत ही अलग तरीके से, बहुत ही यूनिक तरीके से बनाएंगे। और ये सब्जी जो है, इसमें हम प्याज लहसुन का यूज़ नहीं करेंगे, ये बिना प्याज लहसुन के बनेगी। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए paneer. paneer को हमें मोटे-मोटे टुकड़ों में काट लेना है। साथ में हम लेंगे टमाटर, अदरक, जीरा, हरी मिर्च और इसमें हम प्याज लहसुन वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे। तो यहाँ पर हम लेंगे थोड़े से काजू और यहाँ पर है पोस्तो, जिसे पोस्ता भी कहते हैं। इस सब्जी को हम देसी घी में बनाएंगे, इसमें हम तेल का यूज़ नहीं करेंगे। और घी में जो ये सब्जी बनती है तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो क्या करना है कि कढ़ाई में हम चार चम्मच के जितना घी डालेंगे और इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे paneer. तो एक बार में सारा paneer हम नहीं डालेंगे, नहीं तो paneer जो है वो टूट सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक बार में आधा paneer डाल रही हूँ। तो paneer डालकर इसको हम धीमी आंच में अच्छे से भूनेंगे और यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, जिससे paneer जो है उसके अंदर नमक अच्छे से चला जाए। तो नमक डालकर paneer को हम हल्का सा भूनेंगे। इसे एकदम ब्राउन नहीं करना है, बस जब ये हल्का सा गोल्डन कलर का हो जाए तो इसके बाद क्या करेंगे कि इसे हम निकाल लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि paneer जो है इसमें हल्के हल्के गोल्डन स्पॉट आने लगे हैं। बस इन्हें हम अभी एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह क्या करेंगे कि बाकी के जो सारे paneer है उन्हें भी हम फ्राई कर लेंगे। तो उसी कढ़ाई में जो एक्स्ट्रा घी बचा था उसी में हम paneer डाल दे रहे हैं और इनको भी हम नमक डालकर फ्राई करके निकाल लेंगे। इसके बाद क्या करेंगे कि कढ़ाई में थोड़ा सा घी अभी है तो इसमें हम डाल देंगे काजू और काजू डालकर काजू को एक मिनट के जितना हम पहले भून लेंगे। इसके बाद क्या करेंगे कि इसमें हम डाल देंगे टमाटर और साथ ही साथ यहाँ पर मैं डाल दे रही हूँ अदरक और हरी मिर्च, जीरा, इन सबको हम डाल देंगे। इसके बाद इसे हमें भूनना है। तो इस कढ़ाई में पहले हम घी में paneer भून चुके हैं, तो क्या होता है कि इससे ये थोड़ा सा चिपक रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, धीरे-धीरे टमाटर जैसे सॉफ्ट होता जाएगा तो फिर ये चिपकना बंद हो जाएगा। और मैं यहाँ पर डाल दे रही हूँ थोड़ा सा नमक, ताकि टमाटर जो है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। फिर क्या करेंगे कि इसमें हम डाल देंगे पानी और पानी डालकर इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसको हम ढक देंगे। तो ढक्कन लगाकर इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक टमाटर जो है वो एकदम अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। तो थोड़ी देर के बाद हम ढक्कन हटाएंगे और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि टमाटर जो है ये अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और इनको थोड़ी देर तक और भून लेंगे। इसके बाद क्या करेंगे कि एक प्लेट में सभी को निकाल देंगे। इसके बाद इसे हम अच्छे से ठंडा होने देंगे। तो जब ये ठंडा हो जाए इसके बाद हम एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें हम पोस्तो यानी इसे खसखस भी कहते हैं तो इसे डाल देंगे और साथ ही साथ जो मसाला अभी हम भून कर रखे थे उसे भी इसमें डाल देंगे। फिर इसमें अपनी ज़रूरत के अनुसार हम डाल देंगे पानी।
और इसका हम एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। इसे हमें एकदम बारीक पीसना है, इसमें ज़रा भी मोटे दाने नहीं होने चाहिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से पीस गया है। आप चाहे तो इसको छान भी सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही अच्छा पिसा हुआ है तो मैं इसे नहीं छान रही हूँ। इसके बाद हम क्या करेंगे कि फिर से हम कढ़ाई गरम करेंगे और उसमें हम एक चम्मच के जितना घी डालेंगे। इस बार घी हमें ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि paneer भी हमारे फ्राई हो गए हैं और मसाले जो है वो भी भुने हुए हैं। तो जब घी मेल्ट हो जाए, इसके बाद क्या करेंगे कि इसमें हम थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। इसके बाद इनको धीमी आंच में पहले हम पाँच छः सेकंड तक भून लेंगे और इसके बाद जो मसाला का पेस्ट हम तैयार करके रखे थे उसे इसमें डाल देंगे। इसे जल्दी से मिक्स करेंगे ताकि हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जो है वो जले नहीं। और चूँकि ये पेस्ट जो है ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा था तो इसमें थोड़ा सा पानी डालकर उसको भी डाल देंगे और इसे हमें अच्छे से भूनना है। तो मैं यहाँ पर डाल दे रही हूँ स्वाद अनुसार नमक और नमक डालकर इस मसाले को हम अच्छे से भूनेंगे। इसे भूनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है क्योंकि ये पहले से ही भुना हुआ है तो ये बहुत ही जल्दी भून जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मसाला जो है ये अच्छे से भून गया है, ये कढ़ाई भी छोड़ने लगा है। तो इसके बाद क्या करेंगे कि यहाँ पर हम डाल देंगे पानी। तो पानी जो है इसमें पहले हम थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि काजू की जो ग्रेवी होती है ये बाद में धीरे धीरे गाढ़ी होती जाती है, इसलिए इसमें शुरू में हम पानी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे। अब पानी डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि इसमें कोई भी गांठ वगैरह ना रहे तो एकदम अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। और इसके बाद मैं यहाँ पर डाल दे रही हूँ चीनी, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। इसके बाद क्या करेंगे कि हम ग्रेवी में उबाल आने का वेट करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्रेवी में उबाल आ गया है तो इसके बाद जो फ्राई किए हुए paneer है तो उसे हम इसमें डाल देंगे। आपको अगर paneer फ्राई करके खाना पसंद नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं कि ग्रेवी बनाकर इसमें कच्चा paneer भी आप डाल सकते हैं। लेकिन ऐसे बनाने से जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो इसको पहले हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। इसके बाद मैं यहाँ पर डाल दे रही हूँ गरम मसाला और गरम मसाला को भी मिक्स करके इसको हम ढक देंगे। ढककर इसको दो मिनट तक पकाएँगे ताकि paneer जो है ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि paneer जो है ये बहुत ही अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो गया है। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। और फिर इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। इनको डालकर हल्का सा मिक्स करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्रेवी जो है ये कितनी गाढ़ी हो गई है। तो इसको मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे कि गैस ऑफ़ कर देंगे। और हमारी सब्ज़ी जो है ये कितनी tasty दिख रही है, आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से बनकर तैयार हो गई है। आप इसे रोटी, पराठा, नान किसी के साथ भी खा सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है। ये सब्ज़ी बिना प्याज लहसुन के बनी है, लेकिन ये प्याज लहसुन वाली सब्ज़ी को भी टक्कर दे सकती है। ये बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है, आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.